हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम भारत सरकार के जितने भी महत्वपूर्ण अधिकारी होते हैं, जितने भी बड़े पद होते हैं, पदाधिकारी होते हैं, उनके हम मासिक वेतन के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भारत सरकार के जितने भी बड़े बड़े पद हैं, उनमें जितने भी पदाधिकारी हैं प्रमुख,
उनके हम आपको मासिक वेतन बताएँगे कि उनको कितना मासिक वेतन मिलता है।
Let's start the video. Before you begin, subscribe the channel and press the bell icon. सबसे पहले बात की जाए राष्ट्रपति की, तो दोस्तों राष्ट्रपति का मासिक वेतन होता है पाँच लाख रुपए। दोस्तों इनको मासिक वेतन के अलावा भी बहुत सारी सुविधाएं मिलती हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मासिक वेतन मिलता है। दोस्तों इनको मासिक वेतन के अलावा पेंशन की सुविधा मिलती है, लाइफ टाइम सिक्योरिटी की सुविधा मिलती है और दोस्तों इन्हें आवास की सुविधा मिलती है, गाड़ी की सुविधा मिलती है, दोस्तों हेल्थ की सुविधा मिलती है। तो दोस्तों सुविधाएं तो बहुत सारी मिलती हैं, लेकिन हम इस वीडियो में सिर्फ आप Salary की बात करेंगे, क्योंकि दोस्तों Salary से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मासिक वेतन पूछ लिया जाता है कि राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना है, उपराष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना है, तो ऐसे क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो हमने आपको इस वीडियो में मासिक वेतन के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। सबसे पहले बात की जाए राष्ट्रपति, राष्ट्रपति का मासिक वेतन होता है पाँच लाख रुपए। उसके बाद बात की जाए उपराष्ट्रपति, तो दोस्तों चार लाख रुपए पर मंथ। तो दोस्तों मैंने जैसा कि आपको बता दिया है, वेतन के अलावा, मासिक वेतन के अलावा बहुत सारी सुविधाएं भी मिलती हैं। कई सारे दोस्तों इन्हें अलाउंस भी मिलते हैं। तो हम सिर्फ मासिक वेतन की बात कर रहे हैं। उसके बाद बात की जाए लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष का अध्यक्ष का मासिक वेतन होता है चार लाख रुपए और दोस्तों राज्यपाल का तीन लाख पचास हज़ार रुपये। उसके बाद बात की जाए राज्यपाल का, तो राज्यपाल का होता है तीन लाख पचास हज़ार रुपये पर मंथ है दोस्तों ये। उसके बाद बात की जाए दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का जो वेतन होता है वो होता है दो लाख अस्सी हज़ार रुपये। उसके बाद बात की जाए सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश, तो दोस्तों इनका होता है दो लाख पचास हज़ार। सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश, दोस्तों मुख्य न्यायाधीश का हो गया दो लाख अस्सी हज़ार। उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश का हो गया दो लाख पचास हज़ार। और अब बात की जाए दोस्तों उच्च न्यायालय की, जैसा कि आपको पता होगा प्रत्येक राज्य का उच्च न्यायालय अपना अपना होता है। तो दोस्तों ये तो हो गया सर्वोच्च न्यायालय, ये है दोस्तों उच्च न्यायालय। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का मासिक जो वेतन होता है वो होता है दो लाख पचास हज़ार और जो उच्च न्यायालय में अन्य न्यायाधीश होते हैं उनका वेतन होता है दो लाख पच्चीस हज़ार पर मंथ। उसके बाद बात की जाए दोस्तों नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इनका मासिक वेतन होता है दो लाख पचास हज़ार रुपये। उसके बाद बात की जाए दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त आयुक्त मुख्य चुनाव आयुक्त का मासिक वेतन होता है दो लाख पचास हज़ार रुपये। उसके बाद महान्यायवादी, तो इनका मासिक वेतन होता है दो लाख पचास हज़ार। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने हमने भारत सरकार के जितने भी बड़े बड़े पद हैं, जो भी महत्वपूर्ण अधिकारी हैं, उनके मासिक वेतन की बात की है। यदि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों।